जय श्री राम भक्तों। भक्तों, यह शब्द बोलना शुरू कर दो, जहाँ भी जाओगे आपका सम्मान होगा, सारी दुनिया आपकी इज्जत करने लगेगी। अब आप सोचते होंगे ऐसा कौन सा शब्द है जिसके बोलने से हमें सम्मान मिल जाएगा, क्योंकि आप जहाँ भी जाते हो आपकी कोई पूछ नहीं करता। देखो, जो आम आदमी होते हैं वो जहाँ भी जाते हैं वो दुख साथ लेके जाते हैं, जिस वजह से अगला व्यक्ति भी दुखी हो जाता है। क्यों दुख साथ लेके जाता है? क्योंकि उसके अंदर इस प्रकार की नेगेटिव एनर्जी होती है, नकारात्मक ऊर्जा होती है। वो जहाँ जाएगा वहाँ पे नेगेटिव ऊर्जा ही फैलेगी। नेगेटिव ऊर्जा फैलेगी तो अगले के दिमाग में भी नेगेटिविटी जाएगी और वो भी उदास हो जाएगा। लेकिन जो सुखी इंसान होते हैं, जिनका ऑरा अच्छा होता है, जिनमें सकारात्मकता होती है, वो जहाँ जाते हैं खुशियाँ फैलाते हैं और सुकून फैलाते हैं। आगे वाला इंसान उससे इतनी प्रेम से बोलेगा कि वो मंत्रमुग्ध हो जाता है और वो भी खुशी से झूमने लग जाता है। तो कौन सा ऐसा शब्द बोलना है जिससे आप जहाँ जाओगे आपको इज्जत मिलेगी, सम्मान मिलेगा, मान मिलेगा और आप खुशियाँ ही फैलाओगे। क्योंकि जो इंसान जब खुशियाँ फैलाता है तो सब कोई उसकी इज्जत करता है, सम्मान करता है। तो आप ऐसा करें कि आप ये नाम बोलना शुरू कर दें, और वो नाम हम आपको बता रहे हैं जिस नाम से ऊपर इस संसार में कुछ भी नहीं है, यानी कि पूरे ब्रह्मांड का सर्वशक्तिशाली नाम है वो, और उसी नाम से आप जो कुछ चाहे वही कर सकते हैं। तो देखो भक्तों, वो नाम वैसे तो पूरी सृष्टि में निराकार रूप से हर जीव में, हर प्राणी में, हर चीज में विद्यमान है, क्योंकि अगर वो नाम नहीं होगा तो ये सृष्टि नहीं होगी। तो आपको वही नाम बोलना है। उस नाम से क्या कुछ नहीं हो सकता, सब कुछ उसी नाम से हुआ है और हुआ था और हो रहा है और आगे भी होगा। तो वो नाम है भगवान नाम, क्योंकि भगवान नाम ही सर्वशक्तिशाली है, शास्त्र मत है, ऋषि मुनियों द्वारा बताया गया है, स्वयं ब्रह्मा द्वारा बताया गया है। राम ने कहा है कि राम न सकई नाम गुण गाई, तो नाम में इतने गुण है, उसकी महिमा इस संसार में कोई गा ही नहीं सका। तो हम जैसे इंसान तो क्या चीज़ है, फिर भी हम आपको जहाँ तक हमारी वाणी, क्योंकि वाणी और बुद्धि वहाँ तक पहुँचती ही नहीं है उस नाम तक, फिर भी थोड़ा बहुत इसलिए बताया जाता है ताकि लोगों का विश्वास हो अपनी अपनी बुद्धि के अनुसार। तो आप भगवान का नाम, राम को मानते हैं राम को जप लो, कृष्ण को मानते हो कृष्ण को जप लो, शिव को मानते हो शिव को जप लो, दुर्गा को मानते हो दुर्गा को जप लो, क्योंकि इस नाम में बराबर शक्ति है सभी भगवान के नामों में। तो आप उस नाम को बोलना शुरू कर दीजिए बस, फिर आपको वो अपनी मंजिल तक अपने आप पहुंचा देगा। जिस प्रकार अगर आपको कहीं जाना है तो आप बस में बैठेंगे या गाड़ी में बैठेंगे या ट्रेन में बैठेंगे या एरोप्लेन में बैठेंगे, बैठने के बाद तो वो मंजिल पर अवश्य ही पहुंचा देता है, बशर्ते कि आप बीच में उससे उतरे ना। तो ऐसे ही भगवान नाम है, एक बार आपने बोलना शुरू कर दिया तो मंजिल आपको अवश्य ही मिलेगी। यानी आपकी जो भी इच्छा है, सांसारिक है, आध्यात्मिक है, मानसिक है, किसी भी प्रकार की इच्छा है, वो निसंदेह पूरी होगी। अगर अगर कोई भी इच्छा नहीं है तो फिर तो कहने ही क्या है, कर्म करो और भगवान का नाम जपो तो आपको सब कुछ अपने आप मिलेगा। जहाँ भी आप जाओगे ना तो आपको इज्जत मिलेगी, क्योंकि इस नाम के प्रभाव से आपके अंदर इतनी सकारात्मक ऊर्जा आ जाएगी कि आप जहाँ जाओगे वहाँ खुशियाँ ही फैलाओगे, सुकून फैलाओगे, शांति फैलाओगे। क्योंकि शास्त्रों में लिखा कि ऐसा व्यक्ति जहाँ भी जाता है वहाँ खुशियाँ छा जाती हैं, जिस स्थान पर वो पैर रखता है वो स्थान तीर्थ बन जाता है। तो भक्तों, और हम कितना कहें, इस नाम को अभी इसी समय से पकड़ लीजिए, आपका जीवन संवर जाएगा। क्योंकि ये मनुष्य जीवन बड़ी ही कठिनाई से आपको मिला है, इस मौके को अपने हाथ से ना जाने दे। जो इस अवसर को गंवा देगा वो सिर पकड़ पकड़ कर रोएगा, क्योंकि उसके पास कोई चारा नहीं बचेगा। न जाने ये मनुष्य तन दोबारा कब मिलेगा या ना मिलेगा। भगवान ने अवसर दिया है, इसका लाभ उठाइए। वीडियो पसंद आई है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि ये परम सेवा का काम है। बहुत ही जल्द मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक आप खुश रहे, स्वस्थ रहे। जय श्री राम भक्तों।